हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें और देखिए हमारे नए वीडियो सबसे पहले नमस्कार दोस्तों मैं हूँ जगन और दुरुगाजी.com पर आप सबका स्वागत है दोस्तों आज हम आपको उन भेतरिन गैजेट के बारें बताने वाले हैं जो आउनलाइन e-commerce website पर एक अचर से कम की कीमत में उपलब्ध है और आपके काम की काम भी आ सकते हैं तो आइए देखते हैं इंगेजेट को उन से हैं जो आपका बहुत ही पसंद आने वाले है विससे आज कल जातर स्मार्टफोंस में सेल्फी फ्लेश मोजूल होता है की है और एक कैरी करने में भी आसान है क्योंकि इसका वज़न सिर्फ 41 ग्राम का है इस डिवाइस में निचे 3.5 mm headphone jack है जिसे इसे स्मार्टफों या टैबलेट से कनेक कर सकते है रड़ साइड में पावर बटन है जिनना ओन आफ किया जा सकता है दोस्तो ये डिवाइस स्मार्टफों का चार्ज इस्तेमाल नहीं करता इस लाइट में 200 MS की अपनी बैटरी है जो करिब 30 गंटे तक का साथ देती है और USB केवल के जरिये आप इसे चार्ज भी कर सकते है लेफ साइड के बटन से रोश्टिंगों कम ज़दा किया जा सकता है सेलफी फ्लेश के आलावा ये टौच का भी काम करता है साती आई बलैजर आप से इस फ्लेश लाइट को काट्रोल किया जा सकता है दोस्तो गर कई मेनत के बाद भी आपका लैप्टॉप या स्मार्टफोन साफ नहीं हो पा रहा है या कीबोर्ड में दूल चिपकी हुई है तो सुपर क्लीन कीबोर्ड क्लीनर से ये काम आसने से संबव है ओनलेन एकमर्ट सेट पर ये करीब 150 रुपे तक मिल जाएगा दोस्तो इसे सभी इलेक्ट्रोनिकल और मेकनिकल डिवाइसेस का डश्ट साफ करने के लिए इस्तिमाल किया जा सकता है ये एक जेल है इस्पर इलेक्ट्रोनिक्स वो उसके पार्ट जैसे बटन के बीच या कोनों में लगी हुए दूल चिपक जाती है इसे कई बार यूज करना भी संबव है जब तक ये नन ट्रास्परेट ना हो जाए तो ये काफी मुलायम है और इसे इस्तिमाल करने के लिए दीरे दीरे दूल लगी हुई जगर पर इस जैल को दबाते हुए गुमाना है तो इस तरह से सुपर कीबोर्ड क्लिनर काफी काम की चीज है अगला गैजट है USB Type-C Card Reader यहां यूजर MicroSD Card और SD Card दोनों को ही प्लग इन कर सकते है अगर स्मार्टफोन की मेमरी में जगा नहीं बची है और आपका स्मार्टफोन MicroSD Card वो OTG को सपोर्ट करता है तो यूजर इस OTG Card Reader के जर्ये दूसरे Memory Card को स्मार्टफोन से अटेच कर सकते है यह जल्दी फाइल्स को शो करता है और आसने से Memory Card की फाइल्स को एक्सेस किया जा सकता है दूसरा शोर USB Type-C Connectivity के साथ आता है तो यूजर कंप्यूटर से भी इसे Connect कर सकते है तो दोस्तो यह Portable USB Type-C और OTG Card Reader भी एक अच्छा गैजट है Coffee Work Warmer दोस्तो नाम से ही डिवेस का काम पता चलता है इस डिवेस की मदद से आप अपनी Coffee या चाय को गरम रख सकते हैं इस गैजट में Light Indicator है जिससे इसके On और Off होने का पता चलता है इसका Surface आसाने से साफ किया जा सकता है और अच्छी बात यह है कि अलग-अलग Sizes वो Shape के Cups वो Glass इसका Farmer के Surface पर Fit हो जाते हैं Coffee गरम करने का कोई और साधन ना होने पर इसका इस्तिमाल किया जा सकता है पर इस device पर Coffee को गरम होने में कम से कम 15 से 20 मिनिट का समय लगता है और Coffee सामाने गरम होती है अगर आपको काफी जादा गरम Coffee पीने की आदत है तो शायद यह gadget आपको पसंद नहीं आएगा magnetic charging cables का इस्तिमाल किसी भी smartphone में और किसी भी port के साथ किया जा सकता है magnetic technology होने की वज़े से इस cable का इस्तिमाल करके smartphone charge करने में ज़्यादा आसानी होती है दोस्तो आम तोर पर magnetic charging cables सामने charging cables के मुकाबले ज़्यादा टिकाओ होते है यहां lighting adapter को smartphone से plug-in करना है और cable को adapter के पस ले जाते ही magnet के जरीए cable adapter से attach हो जाता है साथे charging on करने पर lighting indicator भी on हो जाएगा दोस्तो यह cable काफी मजबूत है और सही तरीके से device को charge करता है साथ यह data transfer और file backup के लिए भी इस्तिमाल किया जा सकता है दोस्तो गर्मियों के दिनों में गर्मी से राहत देने के लिए एक idea है smartphone fans यह idea काफी छोटा और फैदेमन है यह fan गर्मी के दिनों में आपको थंडी हवा देगा आप इसे mini mobile fan भी कह सकते हैं आपको बस इसे phone में USB port के जरी प्लग-in करना है दोस्तो इस smartphone की charging का इस्तेमाल करता है और काफी छोटा वह हलका है पर इससे आपको नुक्सन नहीं होगा पंको के बीच में आपकी उंगली आने पर यह fan रुख जाएगा तो इस छोटे fan का इस्तेमाल आप कहें भी हवा का मज़ा लेने के लिए कर सकते हैं अगला gadget है FM Radio Transmitter यह 3.5 mm headphone jack connectivity के साथ आता है इसमें 300 mAh की rechargeable battery मौझूद है जो करिब 10 घंटों तक का साथ देगी दोस्तो इसका इस्तेमाल free FM radio सुनने के लिए किया जाता है साथ ही आप smartphone में इसे plug करके अपने channel भी बना सकते हैं इसके लिए आपको कोई free channel चुनना है और से select करना है और बस इतना ही आप कोई भी गाना अपने smartphone में प्ले करेंगे तो वो song उस transmitted radio station पर सुना ही देगा और उस गाने को उस radio station पर किसी और device से भी सुन सकते हैं जिसे driving करते समय अपने car के radio system पर उसी radio station पर जाकर यानि कि वही frequency tune कर बड़ी आवाज में वही song आप सुन सकते हैं इसके अलगा hand free conversation भी यहाँ पर मौझूद है तो driving के समय बीना device को हाथ में लिए आप बात कर पाएंगे और साथी volume को भी adjust किया जा सकता है दोस्तो अगला gadget है यह छोटा सा air blaster दोस्तो यह device खास करने आईफोन के साथ सपोर्ट नहीं करेगा किमकि इसका एस्तेमाल करने के लिए 3.5 mm headphone जेक्ट आवशकता होती है यह चीच काफी हुपय होगी है इसका एस्तेमाल करके user अपना TV और AC जैसे कई तरह की home appliance को पाट्रोल कर सकते है तो हर चीच को कंट्रोल करने के लिए लग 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 remote को हाथ में लेने के आवशकता नहीं होगी आपके ज़रा लिए गए air blaster पर निर्बर करता है कि आप कौन कौन से appliance को कंट्रोल कर सकते हैं air blaster अटेच करने के बाद प्ले स्टोर से डाउनलोड किये हुए एप में करना प्ले स्टोर से लिए लग लग में